Hello everyone, welcome you all on this beautiful platform Learn with Sarina. तो देखिए, आज हम बहुत ही important topic HTET-TGT SCIENCE के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनका एनालिसिस देखने जा रहे हैं। जैसा कि आपको दिख रहा है HTET-TGT SCIENCE PYQ ANALYSIS year wise मिलेगा आपको, ठीक है। अगर मैं ईयर की बात करूं तो 2021 से लेकर के 2011 तक की आपको कंप्लीट डिटेल मिलेगी सब्जेक्ट वाइज। केमिस्ट्री में कितने मा-, कितने मार्क्स की आई है, फिजिक्स कितने मार्क्स की आई है, बायोलॉजी कितने मार्क्स की आई है HTET-TGT SCIENCE में। और देखिएगा, अगर मैं केमिस्ट्री की बात करूं 2021 में तो 18 मार्क्स की आई, और फिजिक्स आई 18 मार्क्स की, और बायोलॉजी आई 24 मार्क्स की। तो आप थोड़ा ध्यान से देख सकते हैं कि लगभग इक्वल सा रेशियो टोटल बन गए आपके 60 मार्क्स। इसी तरह से 2019 में केमिस्ट्री 18 मार्क्स की आई, फिजिक्स 20 मार्क्स की आई, बायोलॉजी 22 मार्क्स की आई और टोटल आए 60 मार्क्स। 2018 में भी 23 मार्क्स की केमिस्ट्री आई, फिजिक्स 19 की आई, बायोलॉजी 18 की आई, तो टोटल आए 60 मार्क्स। 2017 में आप देख सकते हैं 17 मार्क्स की केमिस्ट्री, फिजिक्स 16 मार्क्स की, बायोलॉजी 27 मार्क्स की, टोटल बन गए 60। और देखिएगा 2015 और उससे पहले जो था उसमें मैथ और साइंस दोनों आते थे एग्जाम में 30-30 मार्क्स के। तो उस टाइम पे जो मैं साइंस के 30 मार्क्स की बात करूँगी तो 12 मार्क्स की केमिस्ट्री, 8 मार्क्स की फिजिक्स और 10 मार्क्स की बायोलॉजी आई, टोटल 30 हुए। 2014 और 11 के अंदर टीचिंग एप्टीट्यूड भी आया 3 और 4 मार्क्स का। टीचिंग एप्टीट्यूड आया आपके पास, देखो मैंने यहाँ नीचे लिखा 3 और 4 मार्क्स का। और आपके पास जो आई, अ, केमिस्ट्री 12 मार्क्स की, अ, फिजिक्स 8 और बायोलॉजी 10। यहाँ पे केमिस्ट्री 14 मार्क्स की, फिजिक्स 6 और बायोलॉजी 7, केमिस्ट्री 9 मार्क्स की, फिजिक्स 8 और बायोलॉजी 9। आप ऑन एवरेज निकाल के देखो, यहाँ पे केमिस्ट्री को देखो 18 18 23 17। आप अगर अभी देखना चाहो जो नया पैटर्न है वो यहाँ तक है, 2021 से लेके 2017 तक ये आपका पैटर्न चल रहा है जिसमें 60 मार्क्स की साइंस आती है। तो इसके अंदर आप एवरेज निकालो तो इतने मार्क्स की फिजिक्स आ, केमिस्ट्री आ रही है, ये फिजिक्स आ रही है और ये बायोलॉजी आ रही है। तो रेशियो लगभग सा सेम है, थोड़ा मोटा ऊपर नीचे है, एक दो क्वेश्चन आगे पीछे हो जाता है। तो आपको तीनों सब्जेक्ट को अच्छे से प्रिपेयर करना है। आपको पता है आपके पास अब टाइम बहुत कम रहा है। और मैं आपको बता दूं हमारे पास सबसे ज़्यादा पोस्ट भी अब टीजीटी साइंस की आने वाली है, वो कितनी है, 1297। और एक चीज़ और, आप अपने नोटिस में इस बात को ले लें, क्या CTET is not equivalent to HTET। पहले ये था कि जो सीटेट है वाले बच्चे जिनका सीटेट क्लियर है, एचटेट क्वालिफाई नहीं है, वो भी टीजीटी साइंस के लिए हरियाणा में वैलिड होंगे, पर अब ऐसा नहीं है, नोटिस विड्रॉ कर लिया गया है। अब आपको हरियाणा में टीजीटी साइंस लगने के लिए एचटेट क्लियर करना ही होगा। तो I hope आप इस एनालिसिस को समझे होंगे। मैं आपको बता भी देती हूँ ये, और आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की वो भी बताती हूँ। ये जो है टीजीटी साइंस के लिए मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का सेट लिया हुआ है, आर गुप्ता का है ये HTET-TGT SCIENCE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और साथ में प्रैक्टिस एमसीक्यूज हैं।
बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया है और कुछ पेपर्स मैंने नेट से उठा करके उसके लिए आपको ये एनालिसिस करके बताया है, क्योंकि जैसे मैं अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाती हूँ वो एनालिसिस मुझे लगा कि मैं बच्चों को शेयर कर देती हूँ, क्योंकि आजकल बच्चे काफ़ी इस चीज़ को लेकर के टेंशन में है, जैसा कि मैं देखती हूँ। तो I hope आपको ये चीज़ अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी होगी तो एच टेट के फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए, ठीक है, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसी तरह से मैं आपको पीजीटी केमिस्ट्री की भी बहुत जल्दी जो है एनालिसिस करके दूंगी। अगर आपको पीजीटी केमिस्ट्री की एनालिसिस चाहिए वो भी मिल जाएगी। और इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि हम एमसीक्यू और क्वेश्चन प्रैक्टिस सीरीज़ कर दें और प्रीवियस ईयर सोल्व करें तो कमेंट सेक्शन में बता देंगे। Thank you so much.